अब अब शेक और आज की लेक्चर में डिस्कुस करने वाले हैं six फेरोमांस बीसिकली फेरोमांस के बारे में पढ़ेंगे स्टार्टिंग में और यह जो complete जो लेक्चर है वो है six फेरोमांस के उपर में कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो डू सब्सक्राइब इस चैनल ताकि अपकमिंग वीडियो की नॉटिफिकेशन जो है आपको सबसे पहले मिल जाए और एक चीज़ और है कि अगर आपको इस वीडियो की पीडियाफ या फिर पीपीटी चाहिए तो आप हमारे टेलिग्राम चैनल गूफ और एकर जैसे डाउनोड कर सकते हैं तो गैस चली स्टार्ट करते हैं अपने लेक्चर को जैसे मैंने बताया कि आज की लेक्चर में हम डिसक्रस करने वाले हैं फिरो मॉंस तो अगर आप यह वर्ड पर थुड़ा सा ध्यान दो तो आपको ऐसा लगया कि यह हॉर्मोन जैसा कुछ लग रहा है मतलब हॉर्मोन ज कारणों से यह जो फेरो मॉंस है ने जो केमिकल है वो रिलीस किया जाता है बिसकली आप जो सामने अभी जो दो इमेज देख रहे हो तो साइट में आप देख लो बॉड़ी के बाहर कुछ केमिकल बढ़ा हुआ तो यहां पर आप देख रहो यहां पर भी क्या है मौत के रह तो सीमियो केमिकल Shoutick Chemical So मेडिजर कॉम saft guard के भी कैमिकल सबस्टांसिस यहां इनके बीच में कामुनिकेशन को समय करता हैке ।ो सीमियो कैमिकल जो हैं उनको दो क्टेगरी ले पर्पी फेयरो मॉंस जो इंट्रास्पेसिफिक स्मीयose chemiakels हैं जांतरिक हैं इंट्रसपेसिफिक कहने का मतलब है कि वो अपने species या फिर एक limited चीजों में यानी अपने type के insects में ही communication कर सकते हैं और दूर्शा होता है ऐलिलो chemics जो interspecific है दूर्शे species तक भी communication किया जा सकता है इनसे एसका मतलब हमने क्या सीखा जो semiochemicals हैं, वो दो टाइप के हो गए, feromones and allelochemics, ठीक है, I hope जो अभी तक का जो basic part है, आपको समझ में आया होगा, तो हम बात करते हैं completely feromones के उपर, ठीक है, तो यह देखें, one minute, okay, so feromones क्या है, feromones are chemicals secreted into the external environment by an animal which elicit, elicit कहने का मतलब है causes, ठीक है, तो feromones क्या है, chemical है, जो की secret किया जाता है external environment by an animals द्वारा, जो की specific reaction cause करता है, जो भी individual उसको receive करता है, मतलब feromones जो receive करता है, उन में specific reaction cause करता है, लेकिन within the same species, अगर आप ध्यान दो, तो कहां यह same species के अंदर ही होगा, मतलब feromones का effect, so feromones क्या है, volatile nature के होते हैं, they get communication among the insects, मतलब यह communication में, हम हर तरह के communication हम भी पढ़ेंगे भी, जो हर तरह के communication को establish करने में, यह feromones help करते हैं, so feromones are exocrine in origin, एक्जोक्राइन का मतलब क्या होगा, secreted outside the body, hence they were earlier called ectohormones, so feromones को हम ectohormones भी कहते हैं, यह ऐसा hormone है, यह फिर ऐसा chemical है, जो body के बाहा secret किया जाता है, the first feromone जो है, वो six attractant था, जो कि silk warm moth में दिखा गया था, मैं इसके चोटी से कहानी बताऊँगा आपको upcoming slides में, ठीक है, silk warm moth में दिखा गया था, सबसे पहले, feromone वो भी six को, जो partner है, उसको attract करने के लिए, secret हुआ था, based on the responses, elicit, कहने का मतलब जो responses cause करता है feromone, उस basis पे ferom feromones को दो group में बाटा गया है, first group is the primer feromones, ठीक है, and the second group is the releaser feromones, ठीक है, यह hope जो अभी तका part है, आपको समझ में आया होगा, next रव हम बात करेंगे कि जो primer feromones क्या है, और releaser feromone है, वो क्या है, so primer feromone क्या है, they trigger of a chain of physiological changes, यह trigger करते हैं, start करते हैं, physical changes के कुछ reactions को in the recipient, जो इ release किया है, तो में उसको receive कर रहा है, in case, तो recipient कौन है, male है, तो उनके body में क्या होगा, कुछ physiological changes आएंगी, लेकिन उनके behavior में immediate change नहीं आएगा, अगर वो primer feromones है, ठीक है, without any immediate change in the behavior, ठीक है, basically, इनका action है, यह feromones gustatory होते हैं, कहने का मतलब है, they act through gustatory, test के through, वो act करते हैं, मतलब यह test के through ही, कोई feromone का smell के through किया जा सकता है, feromone जो receive कर रहा है, वो smell के through, और कोई test के through इसको receive करता है, ठीक है, so अगर हम बात करें example में, तो cast determination और reproduction जो है, social insects में, जैसे आप ants जानते हो, bees जानते हो, wasp हो गया, termites हो गया, यह primer feromones से ही आपस में meditate करते हैं, like cast determination अपने हमन हैं, तो यह आपस में को communication जो है, वो primer feromones के through ही होता है, so these feromones are not much practical value in IPM, क्योंकि आप कुछ सोचो ना, जो social insects हैं, उनको हम IPM में थोड़ी control करते हैं, जादा, वो जादा crop को harm नहीं करते हैं, like ants bees, जादा, basically यह तो pollination में help करते हैं, so इनका IPM में जो role है, वो बहुत कम है, क इनका primer feromones का, जो releasor feromones है, they produces immediate change in the behavior of the recipient, वो immediate change करता है, behavior recipient का, releasor feromones जो है, में further उनको divide किया गया है, उनके biological activity, यानि किस चीज में help कर रहे हैं, releasor feromones, उस basis पे इनको कुछ groups में divide किया गया है, first is the sex feromones, second is aggregation feromones, मतलब इकटा होने के लिए, एक message देना है, यह फिर sex, यानि copulation के लिए feromones है, alarm किसी चीज के लिए देना है, like कोई आपका enemy आ रहा है, alarm के लिए, ठीक है, trial feromones, तो कहने का मतलब है कि यह feromones की category है, releasor feromones की, कि क्या biological activity है, उस basis पे उस feromones का नाम दिया गया है, so guys, I hope अभी तक का जो part है, आपको समझ में आया होगा, so हमने क्य सिखा, releasor feromones जो है, इनका work कैसे है, जैसे हमने वो gustatory देखा था, test की तरो, तो जो releasor feromones होता है, यह act करता है, olfaction से, smell, olfactory smell के वज़े से, इनका action होता है, ठीक है, और यह ऐसा है कि smell से direct पहुंसते हैं, central nervous system, और जो recipient होता है, जो receive करता है, वो अपने behavior को तुरंद modify करत है, ब्रेन ही तो और चीज़ को control करता है, ठीक है, so they are successfully used in paste management programs, so इनको हम IPM में use करते हैं, I hope जो आपको basic है, feromones का किस तरीके से आया है, यह समझ में आगया होगा, अब हम discuss करने वाले हैं, six feromones के बारे में, feromones में भी specific, जो हमने first discuss किया, six feromones, is a releasor feromones के अंदर में, हम उपर cover करेंगे, और यह lecture भी completely sex feromones के उपर ही है, ठीक है, so sex feromones क्या है, they are released by one sex only, एक ही sex, या तो male, या तो females को release करता है, और दूसरे के behavior को trigger करने के लिए, चीज़े, मतलब दूशा, या नि, दूशा जो sex है, या अगर male ने release किया, तो female को trigger करने के लिए, और female ने release किया, तो male को trigger करने के लिए, मतलब उनके behavior को trigger करने के लिए, फिरमोंस का release होता है, ठीक है, ताकि वो mating को facilitate कर पाए, मतलब mating कर पाए, mating मतलब sex कर सकते हैं, copulation कर पाए, ठीक है, they are most commonly released by females, जिक है, generally जो sex feromones है, वो female release करती है, और जो males है, इसके प्रती attract होते है, ठीक है, so यहाँ प दिखा गया है, कि अपराउट सिर्फिफ्टी स्पीसीज, male species हैं, जो फिरमोंस कर रिलीज कर रही है, मतलब देड़ सो में से सो हैं, females, और पचास, जो है, male species है, जो कि फिरमोंस को release करती है, ठीक है, so यह पार्ट आपको होब clear हो गया होगा, next एक word है, गर आपने हाँ पर प कहने का मतलब है, कि यह जो substance है, एफ्रोडायसेक्स, यह क्या है, जब इंसेक्ट जो पास-पास आ जाता है, so कह सकते हैं कि उत्तेजना के लिए, ठीक है, यह जो male है, इस चीज को release करता है, ठीक है, so आप यहाँ पर देखो, last sentence में क्या लिखा है, कि in many cases, male produces एफ्रोडायसेक ठीक है, मतलब यह है, कि जब male आ गई, तो male और female जब पास आ गए है, so to start the copulation, ठीक है, दूश्रे को attract करने के लिए, या फिर जिसको कहते हैं, उत्तेजित करने के लिए, एफ्रोडायसेक्स जो है, वो male basically release करता है, I hope जो आपको sex for pheromones का यह वाला पाट जो है, वो समझ में है होगा, नहीं हम बात करेंगे कुछ properties के बारे में, कि अगर female sex pheromone है, और male sex pheromone है, तो उनका range क्या है, roll क्या है, action किस तरीके से होता है, इन सबके बारे में, so आप देखो range में पहले लिखाए, जो left hand पर है, that is the female sex pheromone, right side पर male है, so अगर left side पर देखोगे, तो acts at a long range, यानि अगर female ने pheromone release किया है, तो long range का होता है, attract males from long distance, लेकर आप male ने release किया है, तो act for a short distance, ठीक है, role of other stimuli अगर हम बात करें, तो इसका less role है, ठीक है, और अगर male sex pheromone है, तो visual and auditory stimuli है, मतलब stimuli मतलब, कह सकते है, जो stimulus मतलब हो गया, कि receiver किस तरीके सो उसको receive कर रहा है, ठीक है, तो अगर हम action बात करें, तो action elicited मतलब किस तरीके का action होता है, attracts and excites male to copulate, अगर female sex pheromone है, तो male को attract करता है, oxide करता है male को, ताकि वो copulate करे, ठीक है, ठीक है, अगर male sex pheromone है, lowers female resistance to mating, ठीक है, अगर female नहीं ready है, मेटिंग के लिए, तो उन जो resistance दिखा रही है, उसको resistance को कम करने के लिए male sex pheromones, जो है help करता है, ठीक है, importance in IPM क्या है, अगर हम बात करें, तो female sex pheromones का ही use किया जाता है, most important है, और male sex pheromones का use IPM में बहुत कम किया जाता है, ठीक है, तो अब माली जिए, इस case में सिर्फ male ही release करेगा, वहाँ पे तो में male sex pheromones को ही use करना पड़ेगा तो वह depend करता है, लेकिन mostly हम female sex pheromones को use करता है, I hope जो यह वाला पार्ट है, वो clear है, अब हम बात करेंगे, कौन-कौन से insect order है, जो कि sex pheromones को release करते हैं, आप देख सकते हो, मने आपे mention क्या है, lapidoptera, orthoptera, dictoptera, diptera, colloptera, hymenoptera, hemoptera, neurooptera, and mycoptera, ठीक है, यह कुछ orders है, important orders है, जो sex pheromones को release करते हैं, ताइधर male और female, अगर हम बात करें, सिर्फ प्रॉपर्ली एक lapidoptera में, तो यह जो sex pheromones है, system, यह बहुत highly developed, highly evolved, lapidoptera में, ठीक है, so अगर हम बात करें, pheromones जो produce हो रहा है, वो कौन से gland से produce हो रहा है, तो हम बात करते है, in lapidoptera, they are produced by aversible glands, ठीक है, यह reversible glands से phheromones को release करती है, तो posture, phheromones release करने पहले, female जो है, body posture change करती है, उस posture को क्या कहते है, calling position, यह इसका नाम calling position है, basically male को call करने के लिए होता है, यह position तो male अगर आस पास भी है, before releasing phheromones, male देख के भी समझ सकता है, so this position is called calling position, तेक है, so aphrodiasic gland जो है, जो अभी हमने जिस्ट आसे gland से male secret करता है, जो की present होता है, as scent brushes, ठीक है, like कह सकते है, hair pencils की तरह, at the tip of abdomen, ठीक है, abdomen के tip पे present होता है, example male butterfly of denasis, ठीक है, denasis species, okay, मैंने denasis कह दिया, denasis species में, ठीक है, so यह है, वहाँ पे gland कहा present है, at the tip of the abdomen, okay, so अगर next अगर हम पॉइंट बात करते हैं, तो यहाँ पे एक word लिखा है, एंड्रा कोनिया, ठीक है, यह क्या है, our glandular scales, ठीक है, scales है, कहां present होते हैं, wings of the male moths, producing aphrodiasics, ठीक है, यह gland है, जो की scales में present होते हैं, wings के scales में, जो की male moths में, aphrodiasics को produce करने में, help करते हैं, I hope, जो production है, किस gland से हो रहा है, clear है, अब बात करते हैं, reception, receive जो करेगा, so फिरोमोन, reception में अगर हम बात करें, तो female sex pheromones are usually received by olfactories inside, on male antenna, कहने का मतलब है, कि olfactory, यहनी, through smell, इसी इसको receive किया जाता है, male द्वारा, अगर female ने release किया है, तो, जिक है, in pheromones, perceiving insects, the antenna of male moths are larger, जिनको receive करना, उनका antenna थोड़ा सा बड़ा भी होना चाहिए, ताक कि, जो chemical substance उड के release होके, जार रहा है, environment में, उसको properly catch कर पाए, and greatly branched than female moths, to accommodate numerous olfactory sensilia, कहने का मतलब है, ultimately sentence का मतलब है, कि male moths में, जो antenna है, वो बड़ा होता है, ब्रांस होता है, ताक कि, वो numerous, छोटे-छोटे sensilia बना पाए, उससे वो क्या होगा, उससे उसको benefit मिलेगा, most of the chemical, जो released है, उनको, यहनी, pheromones जो release किये गए, females द्वारा, उसको receive कर पाएगा, I hope यह वाला पार्ट भी clear हो गया होगा, next is the chemical nature of the sex pheromone, ठीक है, so basically आप जानते हो, हर चीज में के history है, और यहाँ पे भी, जो pheromones है, इनको कहते हैं, क्या, chemicals, so इनको chemical nature है, अगर हम बात करें, तो sex pheromone का in general, pheromones have large number of carbon atoms, 10 से 20 carbon atom होते हैं, और इनका high molecular weight होत लेकिन, pheromones volatile nature के हैं, तो इनका weight भी बहुत जादा नहीं होना चाहिए, very high नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर बहुत जादा हो गया, तो they cannot be carried out by wind, so यह wind से carry नहीं किया जा पाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे आप अगर देखो, यह वाला part अगर clear है, तो आप next एक, देखो of half a million virgin females of the silkworm, क्यानि वादा half a million, one million में कितना होता 10 lakh, क्यानि यह 5 lakh virgin female silkworm थी, उनके abdomen से, उन्होंने 12 mg phheromone को निकाला, और उसको नाम दे दिया, उस time पे, बॉंबी कॉल, चीक है, तो आप से गर option ने पूछा जै, बॉंबी कॉल क्या है, बॉंबी कॉल is the phheromone of the silkworm, चीक है, अगर इसका chemical नीम अपको इतना important तो है नहीं chemical नीम, फिर भी आप देख लो, chemical नीम क्या होता है, इसका, 10-12 hexadeca di-enol, basically enol आप चानरों, alcohol के लिए लिए तो it is a primary alcohol, so यह एक थोड़ा सा एक्स्टा बाट था, आप चाहो तो इसको याद कर सकते हो, so अगर हम बात करें, phheromone system के बारे में, चीक है, कि phheromone जो है, उसमें single type of chemical है, और एक से जाधा type of chemical present है single phheromone में, so देखे, अगर इस phheromone of an insect is composed of only one chemical compound, उसको monocomponent phheromone system कहेंगे अगर phheromone में सिर्फ एक ही chemical compound है, तो उसको monocomponent phheromone system कहेंगे, लेकिन अगर phheromone में, जैसे कुछ insects में होता है, एक से जाधा more than one chemical compound present है, तो उस case को हम कहते है multi-component phheromone system, चीक है, मतब एक से जाधा chemical भी, एक ही phheromone में एक से जाधा chemical presence हो सकते हैं, चीक है, अगर हम बात क phheromone release किया है, कोई same-sex phheromone, तो यह possible है कि दो अलग-अलग insects से same-sex phheromone को release करें, लेकिन फिर इसको variable, यानि अलग-अलग से वही insect कैसे पैचानेगा, amount से, चीक है, मतलब कहने का मतलब है ratio, let's suppose A ने भी कोई जैसे अमाल लेते हैं, bombicol ने, bombicol जो phheromone है, वो release किया, और let's suppose किसी भी ने भी इसी chemical composition का कोई release किया है, उसका नाम bombicol नहीं बोलेंगी, के लिए, इस पैसलिए हो silkworm के लिए है, let's suppose same chemical combination का, दो नों ने release किया है, ठीक है, लेकिन ध्यान रखना ये है कि दोनों insect का जो ratio होगा, compound का, वो अलग-अलग होगा, ठीक है, मतलब यही तरीका है, इसको differentiate इस तरीके से insect कर पाते हैं, ठीक है, I hope यह जो multi-component pheromone system है, वो clear है, next on the last topic है आज की lecture का, that is the pest management with the sex pheromones, ठीक है, so आज के समय में जो female sex pheromones हैं, वो pheromones हैं, वो जो है, basically IPMV use किया जाते हैं, so synthetic analogs, analogs मतलब similar, ठीक है, synthetic हमने similar बना लिया है, sex pheromones of quite large number of pests, ठीक है वो available हैं, और use किया जाते हैं, insect pest management में, sex pheromones basically, अगर हम बात करें, तो तीन different way में use किया जाता है, पहला pest monitoring के लिए, दूशरा mask trapping के लिए, and third अगर हम बात करें, तो confusion create करने के लिए, इस method को हम कहते हैं, decoy method, तो आप याद रखना थोड़ा से यह decoy method क्या है, confuse करने के हैं, तो आपे confuse हो जाता है, insect, और मतलब उससे हमें क्या फायदा होता है, कि उनकी mating जो होती है, disrupt हो जाती है, let's suppose मालीच ची कि left hand पे male, insect अगर बीच में, left hand पे female है, तो उससे ज़्यादा हमने क्या कर दिया, right side में हमने क्या कर दिया, phheromone जो है, वो release कर दिया, तो male confuse हो जा होगा और मेंटिंग को disrupt हो जाएगी, तो basically अगर हम बात करें, तो monitoring में क्या करते हैं, basically sampling and detection किया जाता है, और mass trapping में क्या करते हैं, उनको attract करके kill किया जाता है, एक पर बुला लिया गया और मार दिया गया, किसी भी तरीके से, और मेंटिंग को disrupt करने के लिए, तो इसको हमन करता हूँ, उससे पहले में आपको एक चीज़ और बोलना चाहूँगा, कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, और ये वीडियो आपको अच्छी लगी है, आपने को सीखा है, तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, so guys, thanks for watching this video, till then stay tuned, साथ-साथ for updates on our channel, और quizzes के लिए आप हमारे Instagram account को भी follow कर सकते हैं, साथ-साथ last, अगर इस वीडियो की आपको PPTF और PDF चाहिए, तो आप हमारे टेलिग्राम चैनल, यहाँ पर मने उसका image भी add किया है, बाकि आपको सारी चीज़ों का जो link है, description मिल जाएगा, आप वहाँ से इसको join यहाँ फिर हमारे आप को भी आप download कर सकते हैं, so guys चलिए मिलते हैं next lecture में, bye-bye